हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का हमारे YouTube channel More Creative पर स्वागत है। आइए जानते हैं Chhattisgarh police constable CAF written exam की डेट और उसके प्रवेश पत्र कब तक आएंगे। काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे मुझे कि सर एग्ज़ाम कब होगी। एग्ज़ाम से संबंधित मैंने एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, लेकिन बिना प्रवेश पत्र के एग्ज़ाम नहीं हो सकती। जो भी अभ्यर्थी जिन्होंने CAF के फिजिकल परीक्षा पास कर ली है, उनको अब Written Exam देनी है। तो Written Exam तभी हो पाएगी जब तक कि उनके प्रवेश पत्र नहीं आएंगे। तो उनके प्रवेश पत्र और Written Exam की डेट के बारे में आज चर्चा करेंगे। आइए जानते हैं कब तक आ सकते हैं प्रवेश पत्र CAF के लिखित एग्ज़ाम के। जानने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, यदि आपने अभी तक YouTube channel More Creative को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया रेड बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें, और यदि वीडियो अच्छा लगता है या जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगले वीडियो के लिए बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको नोटिफिकेशन जल्दी मिले। शुरू करते हैं आज आपके काम की खबर। CG police constable CAF written exam and admit card 2018। CG police CAF constable recruitment 2018 vacancy detail. छत्तीसगढ़ पुलिस विभाग ने वैकेंसी जारी की थी। पद का नाम था आरक्षक जीडी, आरक्षक ट्रेडमैन। कुल पद थे इसमें सत्रह सौ छियासी और आपको नौकरी दी जाएगी छत्तीसगढ़ राज्य में। लिखित परीक्षा की जो डेट थी 24 जून 2018। उन्होंने दो बार डेट चेंज करी, एक, एक बार पहले 17 जून 2018 की थी, उसके बाद कुछ कारणों से वो डेट चेंज कर दी, वो डेट हो गई थी 24 जून 2018। अब 24 जून 2018 की जो डेट के लिए एडमिट कार्ड कम से कम कब आएंगे वही मैं बताऊंगा आपको, लेकिन पहले मैं बता देता हूं आपको कि जो भर्ती केंद्र हैं जहां पर आपको परीक्षा देना है वो ज़िले कौन कौन से हैं। जिलों के नाम जहां के पात्र अभ्यर्थी लिखित परीक्षा में सम्मिलित होंगे, भर्ती केंद्र का नाम तथा जिला का नाम। दुर्ग भर्ती केंद्र का नाम है दुर्ग, उसमें जिले कौन कौन से हैं? दुर्ग, राजनांदगांव, बेमेतरा, बालोद, कबीरधाम। और बिलासपुर में बिलासपुर, मुंगेली, जांजगीर चांपा, रायगढ़, कोरबा। रायपुर में रायपुर, बलौदाबाजार, गरियाबंद, महासमुंद, धमतरी। बस्तर में जगदलपुर, बस्तर, बीजापुर, सुकमा, दंतेवाड़ा। और जगदलपुर में जग, नारायणपुर, कांकेर, कोंडागांव।
और सरगुजा में है, सरगुजा, सूरजपुर, जसपुर, कोरिया, बलरामपुर, इस प्रकार से हैं। बस्तर और जगदलपुर को आ, सेम भर्ती केंद्र हैं, उसी के अंदर में कम से कम आपके जगदलपुर, बस्तर, बीजापुर, सुकमा, दंतेवाड़ा, नारायणपुर, कांकेर और कोंडागांव इतने ज़िले आएंगे। मतलब इतने ज़िलों के अभ्यर्थी इन भर्ती केंद्रों में आकर के अपने लिखित एग्ज़ाम दे सकते हैं। ठीक है जी। काफ़ी लोग होंगे इसमें, कम से कम लाखों में अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरा होगा और उनमें से कुछ लोगों ने फिजिकल एग्ज़ाम पास की है। तो फिजिकल एग्ज़ाम पास करने के बाद में आपको रिटन एग्ज़ाम देनी है। तो रिटन एग्ज़ाम के प्रवेश पत्र कब तक आएंगे मैं आपको पूरा विस्तार से बताऊंगा। C G C F written exam admit card and exam detail. पद का नाम है आरक्षक जीडी, आरक्षक ट्रेडमैन, कुल पद सत्रह सौ छियासी। लिखित परीक्षा, Admit Card. लिखित परीक्षा की तिथि है आपकी चौबीस छः दो हज़ार अठारह, यानी चौबीस जून दो हज़ार अठारह। परीक्षा का समय आपका रहेगा आरक्षक जीडी के लिए दस से बारह बजे, मतलब दो घंटे का समय दिया जाएगा चौबीस तारीख को, चौबीस जून को। और आरक्षक ट्रेडमैन के लिए दो बजे से लेकर के चार बजे तक, मतलब इसमें भी दो घंटे, मतलब दो पाली में एग्जाम होगी, है ना। और प्रवेश पत्र आएंगे आपके पंद्रह जून दो हज़ार अठारह से, मतलब पंद्रह छः दो हज़ार अठारह से CG पुलिस की website C G police dot government dot in पर जाकर के आप अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है जी। उसके बाद प्रवेश पत्र आपने डाउनलोड कर लिया तो फिर आप एग्ज़ाम दे सकते हैं चौबीस जून दो हज़ार अठारह से। ठीक है। लिखित में बता रहा हूँ मैं आपको, छत्तीसगढ़ सशस्त्र बल लिखित परीक्षा को दो पाली में आयोजित की, किया जा रहा है, जिसमें प्रथम पाली में आरक्षक जीडी के पेपर होंगे और समय रहेगा दस बजे से लेकर के बारह बजे तक। ठीक है, मतलब दस ए एम टू बारह ए एम। द्वितीय पाली में आपको दो बजे से लेकर चार बजे तक का समय रहेगा, जिसमें कौन कौन से अभ्यर्थी परीक्षा दे सकते हैं? आरक्षक एमटी चालक, आरक्षक ट्रेडमैन, वाटर कैरियर, कुक, धोबी, नाई, स्वीपर। ठीक है, मतलब दस से बारह बजे तक आपको आरक्षक जीडी वालों के लिए समय रहेगा परीक्षा का, और दो बजे से चार बजे तक आरक्षक ट्रेडमैन, वाटर कैरियर, कुक, धोबी, नाई, स्वीपर और आरक्षक एमटी चालक। ठीक है, इस प्रकार से आप दो पाली में जिसका जिसका जैसा समय है उस हिसाब से आएँ। और इसके लिए आपको यात्रा भत्ता भी मिल सकता है, वो भी O B C, S C, S T के लिए। तो उसके लिए आप जब वहाँ पहुँचोगे तो आपको एक फॉर्म भरना पड़ेगा। वो फॉर्म भरने के बाद जैसे भी आप अधिकारी को जमा करोगे तो आपका अकाउंट में पैसा जमा कर दिया जाएगा। क्योंकि फॉर्म से संबंधित, यात्रा भत्ता से संबंधित भी काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे मुझे, तो मैं उसको एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ कि वहाँ जाने के बाद ही आपको फॉर्म भरना है और आप अपनी टिकट संभाल के रखें और जितने भी आपके बैंक से संबंधित जो भी डिटेल है आपको वहाँ भरनी है। तो हो सकता है तो पासबुक ले जा लें और अपना फॉर्म में सारी जानकारी भरें। उसके बाद में अधिकारी को जमा करने के बाद में आपके अकाउंट में जो भी पैसा है ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूट्यूब चैनल More Creative को रेड बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें और अगले अपडेट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। तो मिलते हैं अगले आपके काम की खबर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।